जब उम्मीदें होती हैं और उसका परिणाम नहीं मिलता तो बहुत बुरा सा लगता है। अभी आवागमन की अगर बात की जाए तो कई लोगों से मैंने सुना, मुझे लगता है कि शायद यहाँ के लोग बेहतर बता पाएँगे क्योंकि यहाँ के लोग जब पहाड़ जाते होंगे तो उन्हें असलियत दिखाई पड़ती होगी या फिर कुछ अच्छा दिखाई पड़ता होगा, कुछ नेगेटिव दिखाई पड़ता होगा। मैं चाहती हूँ कुछ लोग पीछे बैठे हैं वो पहले आगे आ जाएँ, उनसे मैं सवाल करना चाहूँगी। सर प्लीज़ आप आगे आ जाइए, यहाँ पर आ जाइए सर। कोई बात नहीं, आप आइए, क्योंकि देखिए वर्तमान सरकार की तो ये पॉलिसी है कि सबसे आखिरी पंक्ति में बैठे व्यक्ति को आगे लाना है, तो हम तो फिर पीछे कैसे रह सकते हैं। तो सर देखिए, आप कभी पहाड़ जाते होंगे, बहुत सी जगहों पे मैंने सुना है कि जो है ना आवागमन की बहुत दिक्कत है। सड़कें किसी गाँव तक बना दी जाती हैं, बस फिर उसे छोड़ दिया जाता है और उसी सड़क के नाम पर वोट बटोर लिया जाता है, लेकिन आगे काम नहीं होता। चाहे वर्तमान सरकार की बात कर ली जाए, पूर्ववर्ती सरकारों की बात कर ली जाए, तो आपको लगता है कि आवागमन पहाड़ों में बिल्कुल इतना बढ़िया हो गया है कि आप आराम से वहां पर जा सकते हैं, वापस आ सकते हैं?
देखिए, मैं राजनीतिक टिप्पणी तो कोई भी नहीं करूँगा <clears throat> क्यों मैं एक गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हूँ इसलिए। <clears throat> मेरा जो पहाड़ के बारे में जो विचार है, पहाड़ के पलायन के पीछे दो रीजन है। एक रीजन है वहाँ की सरकार की लापरवाही और दूसरा हमारे पहाड़ के लोगों की व्यक्तिगत ज़िम्मेदारी। पहाड़ के लोगों में जो कि इस समय प्रेजेंट में लगभग पिछहत्तर परसेंट ज़मीन जिस पर केवल घास काट रहे हैं लोग, जिस पर पहले खेती होती थी, उस खेती को कैसे डेवलप करें वहाँ की सरकार इस पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देती, जिसकी वजह से लोग पलायन कर रहे हैं। एक चीज़, क्योंकि जो खेती को उपजदार बनाने के लिए जो आज के आधुनिक साधन हैं वो वहाँ के सरकार उन बच्चों को उपलब्ध नहीं करा रही है या वहाँ के लोगों को उस तरह डेवलपमेंट। दूसरा, हमारे जो बच्चे हैं या हम लोग हैं जो इन संसाधनों में रहने लगे हैं, वो अब वहाँ के वर्तमान संसाधनों में नहीं रह पाएंगे, भले कोई कितनी बड़ी बात करे, क्योंकि उसकी वजह जो निकल गए हैं वो वहाँ नहीं रह पाएंगे। लेकिन जो नहीं निकल सकते हैं उनके लिए स्थिति ये है कि जैसे मैं गया था, मुझे लगता है कि 80 परसेंट रोज़गार वहाँ बिहार के लोग कर रहे हैं। आप तो पहले टैक्सी भी गांव के लोग चलाते हैं, वो भी बिहार के लोग चलाते हैं। हमारे जो बच्चे हैं वो दिल्ली में जाके बर्तन मलना स्वीकार करते हैं, लेकिन वो पहाड़ पर मजदूरी करना स्वीकार नहीं करते, क्योंकि वो इस चमक दमक से इतने ज़्यादा प्रभावित हैं कि वो जैसे ही होते हैं तो उनको भागने की सैर की। अगर जो रोज़गार वहाँ के बिहार का आदमी 80 परसेंट इस समय ले रहा है, अगर वो पहाड़ का बच्चा लेगा तो वो उसमें कौशल भी होगा, लेकिन उस योजना को न वहाँ की सरकार बढ़ाती है, न हमारे लोग उन्हें प्रोत्साहित करते हैं। और भी जाएंगे गांव में, कहेंगे तो आ जाना दिल्ली में लगा दूंगा नौकरी, और नौकरी लगाएंगे होटल में। तो ये टेंडेंसी हमें भी सुधारनी पड़ेगी और वहाँ की सरकार को भी सोचना पड़ेगा कि जो संसाधन वहाँ उपलब्ध हैं वो डेवलप कैसे होंगे। और वही डेवलप न होने का कारण है कि चमक दमक की वजह से लोग यहाँ की ओर भागते हैं।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद अपनी प्रतिक्रिया के लिए।